Berlin की driverless चुंबकीय ट्रेनों की योजना को जलवायु समूहों ने उपहास किया। Berlin की driverless magnetic train की योजना को क्लाइमेट समूहों द्वारा निंदित किया गया है। Berlin में एक driverless magnetic train की योजना है जो यात्रियों और सामान को लेकर Berlin में घूमेगी और स्थानीय सरकार की हरित साख को बढ़ावा देने का हिस्सा है। शहर की नई कंजर्वेटिव-लेड सरकार द्वारा पेश की गई इस project को पॉलिटिकल बैकिंग से पूर्ण होने की जानकारी है और इसके समर्थकों का कहना है कि ये Berlin को 2045 तक net zero बनने के लक्ष्य में मदद करेगा। दबवर्स द्वारा संचालित। जब Berlin की परिवहन कंपनी BVG ड्राइवरों की इतनी कमी है कि उसने अपनी समय सारिणी को लगभग सात परसेंट तक कम कर दिया है, उस समय स्टेटनर ने बताया कि train स्व ड्राइविंग होने के साथ साथ भूमिगत लाइन से सस्ती और निर्माण में आसान होने के कारण इसका एक अतिरिक्त फायदा है। लेकिन पर्यावरणविदों ने योजनाओं की निंदा की है, CDU के दावों का विरोध करते हुए कि ट्रेनें भविष्य में चलने वाली हैं और उन्हें महंगी, ऊर्जा हॉगिंग और बेकार कहा है। दबवर्स से चलाया गया। दबवर्स से चलाया गया। अपनी योजनाओं की हालिया प्रस्तुति में स्टेटनर ने एक नए M-Bahn को शहर में व्यावहारिक रूप से कैसे उपयोग किया जा सकता है, जो विभाजन के निशानों को बरकरार रखता हुआ शहर के लिए कई विचार हैं। हम एक अच्छी टेस्ट रूट चुनना चाहते हैं जो लॉजिस्टिक के दृष्टिकोण से समझ में आता हो और इसे पूरे नेटवर्क का हिस्सा बनाए रखने के साथ साथ अस्थायी नहीं माना जाता। Berlin और ब्रैंडेनबर्ग के पड़ोसी संघीय राज्यों को जोड़ने वाले वीबीबी परिवहन नेटवर्क के प्रमुख उटे बोडे ने योजना के समर्थन का व्यक्त किया और कहा कि Berlin, जो कारों पर अधिक निर्भर है, को लोगों को अपनी कारों से बाहर निकालने और ट्रेनों में सवारी कराने के लिए नए और अभिनव विचारों की आवश्यकता है। उन्होंने कहा, ये शहर के मौजूदा रेलवे के एक उपयोगी विस्तार के रूप में काम आ सकता है, ये शांत, सस्ता है और इसे ऊपरी या निचले स्तर की train के रूप में निर्माण किया जा सकता है और सौर ऊर्जा पर चलाया जा सकता है, उन्होंने आरबीबी 24 रेडियो स्टेशन को बताया। दबवर्स से चलाया जाने वाला एनवायरमेंटल और नेचर प्रोटेक्शन एसोसिएशन के टिलमैन ह्यूसर ने बताया कि driverless magnetic train की ये विचार उन सभी के लिए एक मजाक है जो जलवायु कार्रवाई में तेजी से सुधार करने के बारे में गंभीर हैं। अजीबोगरीब परियोजनाओं को वित्त पोषित नहीं करना हमारा लक्ष्य होना चाहिए। दबवर्स से चलाया गया चुंबकीय उत्तोलन रेल के निर्माण और विकास के पीछे विभिन्न आविष्कारक रहे हैं, फ्रांसीसी अमेरिकी एमिल बैचलेट से लेकर अंग्रेजी आविष्कारक एरिक लैथवेट तक, लेकिन बर्मिंघम में व्यावसायिक रूप से संचालित होने वाला पहला maglev निर्माण विश्वसनीयता के मुद्दों पर बंद हो गया था। पावर्ड बाय डबवर्स। डबवर्स से चलाया जाने वाला।
डबवर्स से चलाया गया। नई M-Bahn परियोजना ठीक से शुरू होने से पहले ही इसी तरह की धन की कमी का शिकार हो सकती है। संघीय सरकार के मल्टीबिलियन यूरो जलवायु निधि के भविष्य पर अनिश्चितता के बीच, जिसका Berlin सरकार योजना के लिए उपयोग करने की उम्मीद कर रही थी। जर्मनी की सर्वोच्च अदालत ने फेडरल सरकार की योजना को रोक दी, जिसके अनुसार कोविड युग से बची राहत की धनराशि क्लाइमेट इमरजेंसी से निपटने के लिए परियोजनाओं को वित्तपोषित करने के लिए इस्तेमाल होने वाली थी, जिससे कई नीतिगत निर्णय अधर में लटक गए। Berlin के दैनिक समाचार पत्र ताज ने इसे अहंकारी कहा है कि इस project का वित्तपोषण जलवायु से होना चाहिए। अगर धन अदालत के भूकंप फैसले से बच गया तो उन्हें कार्बन डाइऑक्साइड कम करने और जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए उपयोगी तरीकों के लिए खर्च किए जाने चाहिए, न कि बेकार के शायद अच्छे होंगे के लिए। इसमें कहा गया है कि M-Bahn जलवायु संरक्षण के पक्षकारों को ठेस पहुँचाने के लिए CDU द्वारा बीच की उंगली को इंगित करना था।